देखिए, हम प्रतियोगिता दर्पण की सितंबर 2016 की समरी देख रहे थे, दो पार्ट देख चुके थे, थर्ड पार्ट देखेंगे इसमें। थर्ड पार्ट है कि सतत विकास सूचकांक में इंडिया की रैंकिंग है 110। सतत विकास सूचकांक यानी कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स इसको बोलते हैं, उसमें स्वीडन है नंबर वन पे और मध्य अफ्रीका राज्य है 149 पे। देखिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का जो ये अभी ये किया गया है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, जैसे पहले इससे थे मिलेनियम डेवलपमेंट गोल, उसके बाद आया सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, उनमें और ज़्यादा इंक्लूसिव किया गया है और ज़्यादा इसको मतलब टारगेट्स इसमें इंक्लूड किए गए हैं। इसमें सत्रह टारगेट हैं और सत्रह गोल्स हैं और 169 टारगेट हैं, ये आप याद रखिएगा। और इस पे सत्रह जो गोल्स हैं उनको याद करने की ट्रिक मैंने बना रखी है, आप उस पर वीडियो देख लीजिएगा। उसको एसे में और कहीं भी आपको उसको लिखना हो तो कई सारे कीवर्ड्स आपको मिल सकते हैं उससे। तो ये जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स है, इसमें ये इसलिए किया गया है कि ये कंट्रीज को ये आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है कि क्या-क्या उनके गैप्स हैं जिससे कि वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल अचीव नहीं कर पाते हैं। देखिए, सस्टेनेबल जो डेवलपमेंट गोल है ये 2015 से 2030 तक के लिए है, 15 साल के लिए। और ये जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स है इसको किसने डेवलप किया है? देखिए, कोई भी अगर इंडेक्स हो तो उसमें दो चीज़ें आपको याद रखनी होती हैं। सबसे पहले इंडिया की रैंकिंग क्या है और दूसरा उसको डेवलप किसने किया है। इंडिया की रैंकिंग कितनी है? 110 है। और इसको डेवलप किसने किया है? इसको डेवलप किया है सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशंस नेटवर्क यानी कि एसडीएसएन ने और बेर्टेल्समान स्टिफ्टंग ने। तो बेर्टेल्समान स्टिफ्टंग ने और sustainable development solutions network SDSN ने और ये बेर्टेल्समान स्टिफ्टंग ने, इन दोनों ने मिलकर डेवलप किया है सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स। और सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स क्या है कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट के गोल्स हैं सत्रह और एक सौ वन सिक्सटी नाइन टारगेट है, उन पे कंट्रीज किस तरह से परफॉर्म कर रही है वही इंडेक्स है इसका। भारत का है इसमें 110 और इसमें 114 रैंकिंग तक किया गया था। एक सौ उनचास कंट्रीज में से भारत की रैंकिंग है 110, स्वीडन है नंबर वन पे। जितने भी ये रैंकिंग्स होती हैं जो ह्यूमन डेवलपमेंट से रिलेटेड होती है उसमें स्वीडन, डेनमार्क और ये जितने भी जो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज होती हैं और प्लस ज़्यादातर यूरोप की कंट्रीज ही टॉप पे रहती हैं। तो ये है इसमें। फिर फोर्थ न्यूज़ है एसएम शिखर सम्मेलन यानी कि एसएम जो समिट हुई थी। एसएम का मतलब होता है एशिया यूरोप मीटिंग। ये एशिया और यूरोप के कई सारे देश इसमें समिट करते हैं। देखिए उन्नीस सौ छियानवे में इसको स्टैब्लिश किया गया था। अभी इस समय एशिया यूरोप मीटिंग में 53 पार्टनर हैं और ये एक पॉलिटिकल डायलॉग फोरम है ये। इसकी जो इलेवेंथ समिट हुई थी, यानी कि ग्यारहवां शिखर सम्मेलन हुआ था, ये हुआ था मंगोलिया की जो कैपिटल है उलान बटर, बटेर में। तो उलान बटेर में हुआ था ये एसएम का इलेवेंथ समिट और इसकी थीम क्या थी? एसएम के ट्वेंटी वर्ष, यानी कि एसएम के बीस वर्ष और भविष्य में संपर्क के ज़रिए साझेदारी। तो ये इसकी थीम थी असम की। असम मतलब एशिया यूरोप मीटिंग, एशिया और यूरोप के टोटल इसमें देखिए इक्यावन देशों के प्रतिनिधि हैं और प्लस एक यूरोपियन यूनियन है और प्लस आसियान है। आसियान में दस देश हैं, तो टोटल फिफ्टी थ्री इसके पार्टनर हैं। आसियान में दस देशों की ट्रिक मैंने आपको बताई थी, BPL TV M I M C S, BPL TV mimics. अगर आप रेगुलर फॉलो करते हैं तो आप इसके नाम बताइए और इसी बहाने अपना रिवीजन भी कर लीजिए। जितने भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं इनके जनरली मेंबर्स के नाम आपको याद रखने चाहिए और उसके लिए मैंने कई सारे वीडियोस बनाए ट्रिक पे, तो ये आप याद रखिएगा। और भारत में इसका प्रतिनिधित्व किया था हामिद अंसारी ने एसएम मीटिंग में। 2018 में ये होगी ब्रुसेल्स में, बेल्जियम में होगी, ये प्रस्तावित है और भारत 2008 से इस मंच में जुड़ा है। तो ये है असम शिखर मीटिंग से रिलेटेड जो भी फैक्ट्स हैं जो आपको याद रखने हैं। सबसे जरूरी बात है कि ये मंगोलिया की राजधानी उलान बटेर में हुई थी और ये ग्यारहवां समिट था, ग्यारहवां शिखर सम्मेलन था। थीम क्या है? एसएम के 20 वर्ष भविष्य में संपर्क के जरिए साझेदारी। 1996 में इसको स्टार्ट किया गया था, 53 पार्टनर है। पॉलिटिकल डायलॉग फोरम है, 51 देशों के ये प्रतिनिधि हैं, plus European Union plus ASEAN. फिर फिफ्थ है ये जो नाटो है, यानी कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, इसका ट्वेंटी सेवेंथ सम्मेलन हुआ था वार्सा में, पोलैंड में 2016 में। और नेक्स्ट जो इसका सम्मेलन होगा वो होगा अट्ठाईसवां सम्मेलन, वो होगा ब्रुसेल्स में, ब्रुसेल्स में यानी कि बेल्जियम में। और नाटो देखिए ये बनाया गया था 1949 में और ये एक मिलिट्री अलायंस है नाटो, और इसको, इसका जो हेडक्वार्टर है वो भी ब्रुसेल्स में है, बेल्जियम में। इस समय नाटो के कितने मेंबर है? 28 स्टेट है। और नाटो की ऑफिशियल लैंग्वेज है इंग्लिश प्लस फ्रेंच और सेक्रेटरी जनरल है नाटो के जेंस स्टोल्टनबर्ग। तो ये आपको फैक्ट याद रखने चाहिए, ये एग्जाम्स में आते हैं। नाटो है, जैसे देखिए जब यूएस और जो सोवियत यूनियन है उन दोनों में कोल्ड वॉर चल रही थी, तो दो मिलिट्री और ये अलायंस थे, एक था ये नाटो और एक था वो वार्सा पैक्ट। तो वो वार्सा पैक्ट जो था उसमें सोवियत यूनियन लीड करता था और नाटो में यूएसए लीड करता था। इसी का ट्वेंटी सेवेंथ, देखिए वार्सा पैक्ट तो खत्म हो गया क्योंकि सोवियत यूनियन भी खत्म हो गया, लेकिन नाटो अभी तक चल रहा है। इसका ट्वेंटी सेवेंथ समिट, और बल्कि नाटो काफी एक्टिव भी है, आपने न्यूज में सुना होगा जैसे सीरिया में और कई जगह नाटो एक्टिव रहता है। ट्वेंटी सेवन सम्मेलन हुआ था वार्सा में और इस बार यानी 2016 में, और ट्वेंटी एट होगा ब्रसेल्स में, जहां पे नाटो का हेडक्वार्टर है और नाटो में ट्वेंटी एट मेंबर्स हैं और 1949 में बनाया गया था इसको, याद रखिएगा इसको। फिर दक्षिण चीन सागर यानी कि साउथ चाइना सी में फिलीपाइंस के पक्ष में फैसला दिया है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय ने। देखिए, साउथ चाइना सी में क्या है कि जितने भी साउथ, जितना भी बड़ा साउथ चाइना सी है, ऐसे है पूरा। तो चाइना ने क्या किया है, चाइना ने एक पूरी नाइन डैश लाइन बना रखी है, नाइन डैश लाइन, आप याद रखिएगा, नाइन डैश लाइन। तो उसमें चाइना बोलता है कि कि ये जितना भी एरिया नाइन डैश लाइन के अंदर है वो सब चाइना का है। और बल्कि अगर आप साउथ चाइना सी का मैप देखेंगे तो उसमें nine dash line ninety percent से ज़्यादा एरिया कवर करता है। अब ये इसमें विवाद ये है कि देखिए सबके जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होते हैं वो 200 ये नॉटिकल मीटर तक होते हैं। तो जितने भी आसियान के कंट्रीज हैं, जैसे कि ये वियतनाम हो गया, इधर फिलीपाइंस हो गया, और भी कई सारी कंट्रीज है, मलेशिया हो गया, तो बहुत सारी आसियान की कंट्रीज और चाइना के बीच में इसलिए विवाद चल रहा है साउथ चाइना सी को लेके। उसी में ये जो था ये फिलीपाइंस के पक्ष में दिया है फैसला, चाइना ने उसको रिजेक्ट कर दिया है। फिर ये साउथ चाइना सी पे वैसे मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, आप उसमें साउथ चाइना सी में जितने भी डिस्प्यूट है उसमें क्या क्या चल रहा है वो आप देख लीजिएगा। उसमें टर्की में सैन्य तख्ता पलट का कोशिश की गई थी लेकिन वो विफल हो गई। राष्ट्रपति हैं Recep Tayyip Erdogan. Malcolm Turnbull या ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री हैं। तो ये इंटरनेशनल न्यूज थी अभी तक की। फिर ये अगर आप आर्थिक यानी कि इकोनॉमिक न्यूज देखेंगे तो देखिए विभिन्न राज्यों में जो विदेशी पर्यटक आगमन होता था उसमें तमिलनाडु नंबर वन पे है। ये आप याद रखिएगा, मतलब जितने भी टूरिस्ट आते हैं फॉरेन टूरिस्ट, उसमें से तमिलनाडु ने टॉप किया। तमिलनाडु में सबसे ज्यादा Tamil Nadu top tourist destination है पूरी इंडिया में, जितने भी स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को मिला के। 2015 में तमिलनाडु को ये टॉप मिला है इसमें। और अगर आप देखें डोमेस्टिक टूरिस्ट और फॉरेन टूरिस्ट दोनों में, दोनों के मतलब डोमेस्टिक टूरिस्ट डेस्टिनेशन और फॉरेन टूरिस्ट डेस्टिनेशन दो, दोनों में तमिलनाडु नंबर वन पे है। मतलब सबसे ज्यादा जो पर्यटक हैं, सबसे ज्यादा टूरिस्ट हैं, चाहे वो फॉरेन के हों और चाहे वो डोमेस्टिक हो, मतलब दूसरे स्टेट के हों, सबसे ज्यादा वो तमिलनाडु में जाते हैं। ठीक है, इनको याद रखिएगा। और सेकंड नंबर पे अगर आप देखेंगे डोमेस्टिक में, तो डोमेस्टिक में सेकंड नंबर पे है यूपी, यानी कि सबसे ज्यादा तमिलनाडु में आते हैं डोमेस्टिक में, और सेकंड नंबर पे यूपी। और सेकंड नंबर पे फॉरेन में अगर आप देखेंगे, फॉरेन जो टूरिस्ट होते हैं वो सबसे ज्यादा तमिलनाडु में, उसके बाद आते हैं महाराष्ट्र में। तो डोमेस्टिक की अगर लिस्ट बनाए, डोमेस्टिक में तमिलनाडु नंबर वन पे है टूरिस्ट, टॉप टूरिस्ट डेस्टिनेशन में, और यूपी नंबर टू पे है। जो फॉरेन टूरिस्ट होते हैं उनके लिए तब भी तमिलनाडु नंबर वन पे है और उस, उनके लिए महाराष्ट्र नंबर टू पे है। तो ये आप याद रखिएगा, ये आ सकता है क्वेश्चन।
और ये देखिए दिया हुआ है तीन लिस्ट, ये विदेशी पर्यटक आगमन यानी कि फॉरेन में तमिलनाडु वन नंबर वन पे, सेकंड नंबर पे महाराष्ट्र और यूपी थर्ड नंबर पे है। तो इसमें याद रखिएगा यूपी भी मतलब अच्छा खासा टूरिस्ट डेस्टिनेशन है। और तमिलनाडु में टोटल जो डोमेस्टिक टूरिस्ट आए थे वो 333 मिलियन आए थे और फॉरेन टूरिस्ट आए थे 4.68 मिलियन, यानी कि डोमेस्टिक यानी कि अगर आप देखें 33 करोड़ जो पर्यटक थे वो तमिलनाडु में गए ओवरऑल दूसरे स्टेट से, और फॉरेन 46 लाख जितने भी टूरिस्ट आए वो तमिलनाडु में गए। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। फिर दूसरी है इनोप्रॉम, ये 2016 ये रूस का सबसे बड़ा वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय औद्योगिक व्यापार मेला है और ये हुआ था एकातेरिनबर्ग में और इसकी थीम थी इंडस्ट्रियल नेट इंटरनेट की। तो ये इनोप्रॉम है जो ये 2016 है, ये, ये मेन इंडस्ट्रियल, ये main international industrial trade fair है रशिया का। बाकी नेक्स्ट पार्ट पे करते हैं।